पुस्पाटू लीक ओनलाइन रिलीज के कुछ घंटे बाद ऑनलाइन लीक हुई पुस्पाटू कमाई पर पड़ आसर पुस्पाटू की रिलीज का फैंस भी सबरी से इंतिजार कर रहे थे पांच दिसंबर यानि आज फिलम रिलीज हुई थेटर्स के बार भगदड़ी मच लेकिन ग्रिनेड रिलीज के कुछ घंट बाद फिलम प्राइवेसी का सिकार हो गई ओनलाइन लीक कर दी गई पुस्पाटू दी रूल धमागदा तरीके से रिलीज हुई आज ही साथ ही साल की सबसे बड़ी फिलम बनने की तेजी से रपतार पकड़ चुकी है लेकिन इस को थामने की पाइरेट गैंग की ओर से पूरी कोशिस की गई जी हां फिलम को रिलीज के कुछ घंटे बाद ही ओनलाइन लीक कर दिया गया है फिलम पर प्राइवेसी का कितना सथ पढ़ यह देखने वाली बात होगी प्राइवेसी का सिकार फिलम पुस्पाटू की रिलीज का फेंच बेशावरी से इंतिजार कर रहे थे पांथ देसंबर यानि आज फिलम रेजिस थेटर्स के बाहर बगदर मिच गई लेकिन ग्रेने रिलीज के उच्छी घंटो बाद प्राइवेसी का सिकार हो गई ओनलाइन लीक कर दिगए रिपोर्ट्स की माने तो फिलम के प्राइवेसी आसमान चूता दिख रहा है वहीं दूसरी और फिलम फ्री में वाट्सब वेबसाइट पर अभेलेवल होगा फिलम को नुक्सान पहुंचा जा सकता है इतना ही नहीं फिलम फिलम लव पुस्पा के एक्षन से इतना इंस्पायर हो गई इसके कई किलिप्स को दड़क ने इसे सेर किया जा सकता था इन हरकतों से फिलम की टीम ने एक्षन लिया और सोचल मीडिया पर उन तमाम वीडियो को कॉंप्यराइट के तहित हटवा दिया जाता है फिलम को होगा नुक्सान हाला कि ट्रेड एक्सपर्ट का मानने पुस्पाटू फिलम को इस प् पहला सो देखने के होड में था किसी फिलम के पहला आपता बहुत महत्पुन होता है जो कि पुस्पाट प्राइविसी से बॉक्स ऑफिस पर सर डालत डालता नहीं दिख रहा है कि फाइनली थ्री साल के लंबे इंतजार के बाद फिलम पुस्पाटू दी रूल थेटर्स मे लगी क्रियेटिव की तरफ से मूवी को सांधर बताया गया है फिलम में अलू अर्जुन के रस्मी मंदना फैदाना फासिल है एहमद भूमिका में हैं इस सूकुमार से डायरेक्टर की अप पुस्पा के पहले पार्ट ने गुर्दा उड़ा उड़ा उड़ाया था बॉक् कि आपको पुस्पाटू के जब अपने फैंस के आगे आए तो वहां पर एक मा और बेटे की मौत हो गई है जो कि कोचलने के वजए से और ऐसी ही अपडेट्स के लिए मूवी अपडेट्स के लिए ट्रेंडिंग अपडेट्स के लिए हमार चैनल को फोलो कर लीजिए मिलत संदे थे तो में प्रीमियम के बाद मौके पर अलो अर्जन पहुंचे और उसके बाद बगदर मच गई इस घटना में कहीं लोग गायल भी हो चुके हैं धन्यबाद दोस्तों मिलते नेक्स्ट वीडियो में